आप देख रहे हैं नेशन लाइं हर पल आपके साथ आरोपी को पकड़ लिया और उसकी जम कर धुनाई कर दी उस जोरान का वीडियो भी सामने आया है पुलिस ने आरोपी को इलाज के लिए मेडिकल कॉलिज भेजा है और पूरे मामले की जाच की बात कह रही है युवग शाम को मस्जित में नमाज पढ़ने गया था जब वे नमाज पढ़ कर लोट रहा था तबी दो लोगों ने उसके उपर गोली से वार कर दिया युवग की मौके पर ही मौत हो गई आक्रोशित भीर ने उन दो आरोपियों में से एक आरोपी को पकड़ लिया और उसकी जमकर धुनाई कर डाली खायल अवस्ता में पुलिस ने इस आरोपी को मेडिकल में भरती कराया वही सल्मान को गोली क्यों मारी गई इसकी अभी जानकारी नहीं मिल पाई है पुलिस ने जल्दी मामले की खुलासे की बात कही है पुलिस अदीशक सतिंदर चंद ने बताया कि नमाज के बाद युवक नमाज पढ़कर घर लोट रहा था तो दो युवकों ने उसका पीछा किया और उसको गोली मार दी जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई अब दोनों R.O.P. भाग रहे थे तो पब्लिक ने उनमें से एक R.O.P. को पकड़ लिया और उसके साथ मार पीट की गई है उसको हमने Medical College में भरती कराया है उसके बाद इस केस में आगे की कारवाई की जा रही है आप देखने पाई थे तीन लड़के थे आपने पेंचाना किसी गुर्में से अच्छा आप थे नहीं आपका अपका अच्छा आप थे नहीं आपका अपका अच्छा बच्छा नाया आपका अच्छा भी नमाज के बाद मिस्टर सल्मान है यहीं रहते हैं इसी महले में वह मेडिकल कॉलेज में वह हैं टेलरिंग का काम करते हैं तो उनको नमाज पढ़के आ रहे थे दो लोगों ने उनके पीछा किया जिसा बता रहे हैं लोग जे तो उनके गोली मादी और उनकी लोग भाग रहे थे तो पब्लिक ने उनके से एक को पकड़ लिया है और उसको हालां थोड़ी मार पीट उसके साथ हो गई है तो उसको हम लोग ले गए हैं मेडिकल कॉलेजिन उसका हम लोग टीट्मेंट कराएंगे और उसके बाद इसके इसमें कोई गाहिल भी एसमें व कुस्ताज करेंगे और जो दूसा मुल्जिम भागा है हम लोग उसको भी गरफ्टार करेंगे पबलिक हमें आप सपोर्ट मिला है पबलिक बहुत देलेरी काम किया गटना हुई और मल्जिम को लोगों ने यहां गलेरी साथ उसको एक को पकड़ दिया गटना की वज़े को स अधर पता लगपा रही है अभी हम लोग देखेंगे निर्टिकेशन चल लगए